आपको यह जानकर हैरानी होगी कि 7,500 रुपये से भी कम कीमत वाला Redmi का यह फ़ोन बना दुनिया का सबसे ज़्यादा बिकने वाला phone. Smartphone maker company Xiaomi सबसे ज़्यादा smartphone बेचने की लिस्ट में आ गई है। वहीं Xiaomi का Redmi 9A इस साल की पहली तिमाही का हाईएस्ट सेलिंग एंड्रॉयड smartphone बन गया है। एक रिसर्च रिपोर्ट के अनुसार 2021 की पहली तिमाही में Redmi 9A की बिक्री सबसे ज़्यादा हुई है। वहीं बात करें रेवेन्यू कमाने की तो Samsung Galaxy S21 Ultra 5G इस मायने में आगे रहा है। गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले साल Xiaomi ने Redmi 9A को भारत में देश का smartphone की टैगलाइन के साथ लॉन्च किया था। रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक Redmi 9A की सबसे ज़्यादा बिक्री चीन और भारत में हुई है। अगर बात की जाए इसके प्राइस की तो Redmi 9A के 2 GB RAM और 32 GB storage वाले वेरिएंट की कीमत 6,799 रुपये है। वहीं फ़ोन का 3 GB और 32 GB storage model की कीमत 7,499 रुपये है। अगर बात की जाए इस फ़ोन के स्पेसिफिकेशन की तो इस फ़ोन में 6.53 इंच का IPS LCD display दिया गया है और इस फ़ोन में HD resolution दिया गया है। साथ ही कंपनी ने फ़ोन में 5000 mAh की बैटरी दी गई है। फ़ोन में सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए 5 मेगापिक्सल का कैमरा भी दिया गया है। तो गाइज़, यह थी दुनिया के सबसे ज़्यादा बिकने वाले smartphone की स्पेसिफिकेशन। और आपको इतने कम कीमत वाले सबसे ज़्यादा बिकने वाले smartphone की फीचर्स कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें।